असलाम वालेकूम, हेलो फ्रेंड्स, विल्कम टू मैई जहारास की चेन, आप सब कैसे हैं, इन साल लखायरियत से जरूर होंगे, आज मैं आप सब के साथ बहुत ही मज़ेदार की रेसिपी सेयर करने वाली हूँ, आज हम बनाएंगे मसालेदार पूरी और उसके साथ आलू की तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं, मसालेदार पूरी और आलू की सबजी की रेसिपी सबसे पहले जटपट हम आलू की सबजी बना लेते हैं आलू की सबजी बनाने के लिए हमें एक मसाले की तैयर करनी होती है यहाँ पर मैंने एक चमच साबुद धनिया, एक चमच साबुद जीरा, आधी चमच अजोयन इन तीनों को हमें हलका सा रोष्ण कर लेना है, 2-3 मिट के लिए मैं कुकर पर ही अलू की सबज़ी बनाने वाली हूँ मैं इन तीनों खड़े मसालों को हलका से रोष्ण कर लेती हूं 2-3 मिट के लिए स्टोप के मीडियम टू लो फ्लेम पर और उसके बाद हम इसका एक दरदरा सा पाउडर तयार करेंगे आप इसे चटनी के जार पर पाउडर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा रहता है तो इसले पाउडर नहीं हो पाएगा तो हम इसे दरदरा सा कूट लेंग यहां पर 3-4 लाल सुकी मिच को डाल लेना है आप चाहें तो लाल सुकी मिच को तोड़के भी डाल सकते हैं मैंने उसी तरह से डाल लिया है साबुत उसी के साथ मैं यहां पर 8-10 करी पत्ते एक चुटकी हींग डालेती हूँ और 3-4 सेकेंड के लिए हम इसे तेल पर सौटे कर लेना है उसी के साथ हम यहां पर एक मीडियम साइस के प्याज को बारी काट कर डालेते हैं और प्याज को हमें 2-3 मिट के लिए स्टोप के मीडियम लो फ्लेम पर हलका सा तेल में भून लेते हैं ताकि थोड़ा सा प्याज कलर में थोड़ा सा चेंज हो जाए या फिर थो और इसे हम टमाटर प्याच के साथ थोड़ा सा 2-3 मीट के लिए भून लेते हैं ताकि इसका कच्चा टेस्ट जो है वो निकल जाए अब हम यहाँ पर पाउडर मसाले डालेते हैं पाउडर मसालों में हमें चाहिए एक छोटी चमच हल्दी पाउडर एक छोटी चमच अब जीक दोफ लेते हैं तो सारे मसालों को हम मेद्याम भून लेते हैं इसी ठालो तोगस्ती के माझा रूब्रान देखना ग्माउटरान हमने जो पाउडर स्पाइसी पाउडर तैयार करके रखा हुआ है खड़े मसालों का उसे हम यहां बाया पानी डालेंगे चौड़ा सा लोफ लेंगे तोज प्रम दिया हम जो बून लेंगे में डालो माउटारान अब हमें चार से पांच मीडियम साइस के आलो को चोटे टुकड़ों में स्लाइस में कट कर लिया है। उसे मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ और इसे मैं मसाले के साथ 2-3 मिट के लिए स्टोप के मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लूँगी। इसी दोरान हमें यहाँ पर एक चोटी चमच कसूरी मेथी, नमक हम यहाँ पर एक चमचे करीब डालेते हैं, नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम्याज़ जादा कर सकते हैं, अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं, कसूरी मेथी डालना नहीं भूलिएगा क्योंकि कसूरी मेथी से बहुत अच्छी खुसबू आती है, आलू की सबजी से, तो चलिए अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं, अब मैं यहाँ पर एक ग्लास के करीब पानी डालेती हूं, और श्टोप का फ्लेम हाई कर लेना है, कुकर को अब हम लीट से कॉबर कर लेते ह छे से साथ हुई सिल आने तक हम हाई फ्लेम पर इसे पका लेते हैं, तो छे से साथ हुई सिल आ चुका है, अब मैं स्टोप को आफ कर लेती हूं, इसे थंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे, थोड़े देर के बाद मैं इसका लीट आटा कर आपको दिखाऊंगी, अब हम साथ हमेहा अलू की सब्स अब बिलकुल बनक तयार है, तो चलिए अब हम मसाले दार पूरी बनाना स्टार्ट करते हैं मसाले दार पूरी बनाने के लिए मैंने यहां पर 4 cup के करीब कहूं का अटर लिया हुआ है और उसी के साथ मैं यहां पर 1-4 cup सूजी डाल लेती हूं एक छोटी चमच औरी कहनो, एक चमच के करीब हमें नमक लेना है और साथ में मैं यहाँ पर दो चमच करीब तेल भी डाल लेती हूं, तो चली हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हमें इसका एक सॉफ पूरी बनने के लिए बिल्कुल तयार है तो चली अब मैं क्या करती हूं इसका पूरी का हम गोला तयार कर लेते हैं सबसे पहले हम अगर गोला बना कर रख लेते हैं तो पूरी तलने में हमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा और परेसानी भी नहीं होगी तो सबसे पहले म अब मैंने स्टोप के हाई फ्लेम पर कड़ाई रख ली है और पूरी तलने के लिए मैंने तेल भी रख लिया है ताकि हमारा तेल जो है अच्छा गर्म हो जाए उसी दौरान मैं यहां पर पूरी बेलना भी स्टार्ट कर देती हूं एक एक करते हुए आप चाहें तो तीन से चार पूरी को एक साथ बेल कर भी आप तल सकते हैं लेकिन मैं यहां पर एक एक पूरी को बेलूँगी और साथ में मैं इसे तलूँगी क्योंकि मेरी हेविट है इसे बेलने की तो मुझे परिसानी नहीं होगी मैं फटा फट एक के ब तो इसे हम फटाफट तीन से चार सेकेंड में भी हमारा पूरी फ्राय हो जाता है तो देखिए आप अब मैं इसे निकाल लेती हूं च्छान लेती हूं पूरी तलते वक्त हमेशा एक बात का हमें ध्यान रखना है तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए अच्छे गर्म तेल पर हमारा पूरी फटाफट बन भी जाता है तो इसी तरह से मैं सारे पूरी तल लेती हूं तो फ्रेंड्स आलू की सबजी और मसालेदार पूरी बनाना कितना आसान है आप देखी चुके हैं आप चाहें तो इसे सुबह के नास्ते पर जटपड बना भी सकते हैं और चाहें तो रात के डिनर पर भी आप इसे बना कर सर्फ कर सकते हैं अपने घरवालों को बहुत ही म करना मत भूलेगा अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ और इसी तरह की बहुत सरी इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकान को क्लिक करना मत भूलेगा उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप उससे सबसे पहले देख पाएंगे तो चलिए मिलते हैं किने रेसिपी के साथ अपना खयाल रखें और मुझे दूआओं में याद जरूर रखें अल्ला हाफीज